नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। वैसे तो हमने कई तरह की रोटी खाई होगी, बाजरे की, गेहूँ की, कई तरह की चावल की, मक्के की, पर ये जो है ना, ये राजस्थान की प्रसिद्ध खोबा रोटी होती है। ये रोटी ऐसे ही खाने में इतनी बढ़िया लगती है ना, ऐसे ही बस आप इसे पकाएँ और इसे ऐसे ऐसे खा लें, या फिर अचार के साथ खाएँ, कोई सब्जी के साथ खाएँ, दही के साथ खाएँ, रायते के साथ खाएँ। इसका स्वाद इतना बढ़िया होता है। और इसकी जो बनाने की प्रोसेस है ना, उसमें जब आप इसे बनाएँगे ना, आपको इतना मज़ा आ जाएगा ना, काफ़ी ये टेस्टी लगती है। ये राजस्थान की बहुत ही प्रसिद्ध है, खोबा रोटी कहते हैं ये, और ये गेहूँ के आटे में से बनाई जाती है। उसके लिए आपको दो कप गेहूँ का आटा लेना है। इसके अंदर अजवाइन डालना बिल्कुल ना भूलें, एक चौथाई चम्मच जितनी मसल कर डाल दें। स्वाद अनुसार नमक डाल दीजिए और इसके अंदर आपको डालना है एक चम्मच घी। अब आटे के अंदर इसे अच्छे से मिला लेना है। बस ये सिर्फ और सिर्फ गेहूं के आटे में से बनाई जाती है और अजवाइन का इसके अंदर काफ़ी बढ़िया फ्लेवर आता है, तो ज़रूर ऐड कीजिएगा। देख सकते हैं आटे के अंदर सभी चीज़ों को अच्छे से मिलाने के बाद थोड़ा-थोड़ा कर कर पानी डालना है। और ये खोबा रोटी का जो आटा होता है ना ही ज़्यादा सख्त होता है और ना ही ज़्यादा नरम होता है। मीडियम सख्त आटा गूंदना है, यानी कि जो इसके लिए आटा है ना, ज़्यादा सख्त भी नहीं गूंदना है, जैसे कि ये आपकी जो रोटी है वो टूटे खोबा रोटी, और ज़्यादा नरम भी नहीं, तो इसकी डिज़ाइन नहीं बनेगी। अगर आप ज़्यादा नरम बनाएंगे तो आटे को गूंदेंगे ना नरम, तो इसकी डिज़ाइन नहीं बने, बनेगी। और अगर आप इसे ज़्यादा सख्त गूंदेंगे तो जब आप ये पकाएंगे ना खोबा रोटी को, तो वो टूट सकती है बीच से। इसलिए आपको इसे मीडियम आटा गूंदना है। इसलिए एक बार में ही पानी ना डालें, थोड़ा-थोड़ा कर कर पानी डालें, क्योंकि एक बार में कई बार क्या होता है, मैं एक बार में ही पानी डाल देती हूँ और आटा जो है नरम हो जाता है। इसलिए इस बात का ध्यान रखें, थोड़ा-थोड़ा कर कर पानी डालें इस तरह से मेरी तरह, और आटा गूंद लें। देख सकते हैं ये बिल्कुल ज़्यादा सख्त भी नहीं है और ज़्यादा नरम भी नहीं है, मीडियम आटा गूंदें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अपने हाथों पर हल्का सा प्रेशर लगेगा, ज़्यादा नहीं। अब इसे ढककर पाँच से दस मिनट तक रख देना है। जैसे ही पाँच से दस मिनट हो जाए ना, तो इसे एक बार आटे को फिर से अच्छे से मसल लेना है। और मसलने के बाद मैं इसे दो पार्ट में डिवाइड कर ले रही हूँ। देखिए दो मैंने इसको दो भाग में बांट लिया है। अब ये एक पार्ट को लेना है और इसे अच्छे से देखिए बना लेना है दोनों हाथों की मदद से। अब यहाँ पर ना मैंने तवा गरम करने भी रख दिया है। अब ये देखिए एक मैंने लोई ले ली है और इसे बेलना है। तो जो खोबा रोटी होती है ना, वो मोटी होती है। देखिए इस तरह से आपको बेलना है, देख सकते हैं इस तरह से। अभी आपको लग रही हो कि ये काफ़ी ज़्यादा मोटी है, ये तो कच्ची लगेगी, पर ऐसा नहीं होता है, बस इस तरह से होती है। उसके बाद ना एक तरफ आपको इस तरह से नाइफ़ की मदद से थोड़े से मार्क्स कर लेने ताकि अंदर तक ये अच्छे से पके। अब तवा अच्छा गर्म है तो इसे डाल देना है तवे पर और इसे पकाना है। देखिए हल्की सी सिक गई तो इसे पलट लेना है और आँच को बिल्कुल धीमी कर लेना है, बिल्कुल लो फ्लेम कर लेनी है। और अपने देखिए चार उंगली से और एक अंगूठे की मदद से इस तरह से चुटकी करनी है। देख सकते हैं जैसे मैं डिज़ाइन कर रही हूँ ना, देखिए पूरा सर्कल रोटी को गोल गोल घुमाते हुए। और ये वाली डिज़ाइन में आपको ध्यान रखना है कि गैस की आँच बिल्कुल धीमी होनी चाहिए, नहीं तो नीचे से ही आपकी रोटी जल जाएगी। इस बात का ध्यान रखिएगा। देखिए पूरी रोटी पर डिज़ाइन कर लीजिए और देखिए मैं जैसे पलट रही तो ये बिल्कुल भी जली नहीं है, अच्छे से पकी है धीमी आंच पर। तो जब तक ये अब इसे मैंने पलट लिया है, डिज़ाइन की तरफ से ये पक रही है और अभी भी हमारी आंच धीमी है, जब तक वो पक रही है हम दूसरी रोटी इसी तरह से बना लेंगे। आपको इसे मोटा ही बेलना है, अगर आप इसे पतला बेलेंगे ना तो आपकी डिज़ाइन नहीं बनेगी। तो इस पर भी मैंने देखिए मार्क्स कर लिए है। अब ये जो पहली वाली रोटी थी ना, अब इसे आपको तवे पर नहीं सेकना है। अगर आप इसे पूरा तवे पे सेकेंगे ना तो आपकी डिज़ाइन चली जाएगी। चिमटे की मदद से इसे डायरेक्ट गैस पर सेकें। तो देखिए इस तरह से चिमटे की मदद से, और अपने हाथों का भी ध्यान रखना है ताकि आपके हाथों पर भी ना लगे। और देखिए गोल गोल डायरेक्ट गैस के ऊपर आपको इस तरह से इसे घुमाते जाना है ताकि अच्छे से ये सिके। और देखिए कितने अच्छे मार्क्स आ रहे हैं। और अगर आप इसे दबा दबा के तवे पर सेकेंगे ना तो जो आपने डिज़ाइन की है वो बिगड़ जाएगी। तो इसलिए तवे पर तो ये नहीं सेकेगी, आपको डायरेक्ट गैस पर तो थोड़ा बहुत सेकना ही पड़ेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने ये पहली रोटी को अच्छे से सेक लिया और इसके ऊपर लगाएंगे अब घी। तो यहाँ पर घी का बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। आप चाहे तो घर का बनाया हुआ फ्रेश मक्खन भी लगा सकते हैं अगर आपको पसंद है तो। घी लगा लिया और देखिए बढ़िया सी रोटी बनकर तैयार है। इसी तरह से मैंने ये दूसरी भी तैयार कर लीजिए। और ये अचार, दही, रायते, सब्जी सभी के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है, चाय के साथ भी काफ़ी बढ़िया लगती है। तो ये राजस्थान की प्रसिद्ध खोबा रोटी ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स बताएं आपको रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।